तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के सेकेंड पेपर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा लगी है कल परसों या फिर आने वाले दिनों में समाजशास्त्र सोशोलॉजी की सेकेंड पेपर की, उनको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि लगभग लगभग जो प्रश्न है आपकी परीक्षा में वो इसी वीडियो से आने वाले हैं। तो प्रूफ के तौर पे पहले जानकारी ले लीजिए, देख लीजिए यहाँ पर बी ए तृतीय वर्ष है यानी कि B A third year, semester आपका छठा है यानी कि B A six semester, subject आपका सोशोलॉजी समाजशास्त्र है, प्रश्न पत्र आपका द्वितीय है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, जैसे कि समाजशास्त्र है तो उसके दो पेपर होंगे, पहला पेपर दूसरा पेपर अलग अलग दिनों में, ठीक है। उसके बाद आपको द्वितीय प्रश्न पत्र देख लीजिए, पेपर है आपको द्वितीय प्रश्न पत्र यानी सेकंड पेपर का, ठीक है। तो आपके लिए वीडियो महत्वपूर्ण है और प्रश्न पत्र का नाम है लिंग एवं समाज, ठीक है, यानी जेंडर एंड सोसाइटी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम आपको बताएंगे जो कि आपके एग्जाम में पूरी उम्मीद है फंसेंगे। और बाकी मैं आपको पहले बोल चुका हूँ कि आप एक तरीके से महासंग्राम वीडियो होने वाली है, हम वो वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं, वो सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करते हैं जिससे आपकी हेल्प हो सके, ठीक है। और ये सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है जहाँ पर परीक्षाएं लेंगे हम समाज यानी कि जेंडर एंड सोसाइटी की होने वाली हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और क्वेश्चन आंसर की ओर ले चलते हैं आप सभी को। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे, वो है कि प्रौढ़ महिलाओं के लिए प्रकार्यात्मक, ठीक है, साक्षरता का क्या उद्देश्य है, यानी कि इसका उत्तर लिखेंगे कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य यानी कि ये जो आ, पूरा का पूरा, ठीक है, प्रौढ़ महिलाओं के लिए प्रकारात्मक जो साक्षरता है, इसका जो उद्देश्य है ये है कि इस कार्यक्रम में 15 से 45 वर्ष की आयु यानी कि 45 से लेकर सॉरी 15 से लेकर 45 वर्ष की उम्र की जितनी भी समूह की महिलाओं की स्वच्छता यानी कि पवित्रता रहे और उनका स्वास्थ्य यानी जो हेल्थ है, भोजन है और पोषण है, गृह प्रबंधन और शिशु देख रेख, पाठशाला और व्यवहारिक योग्यता के बारे में अनौपचारिक शिक्षा देना है, ठीक है। यानी कि कैसा अच्छा पे रहना चाहिए, कैसा आपका स्वास्थ्य अच्छा रहना चाहिए, कैसा आपको खाना खाना चाहिए, कौन सा पोषण वाला खाना खाना चाहिए, कैसे बच्चों की देखभाल करना चाहिए, कैसे पढ़ाना चाहिए, इन सभी चीज़ों की सीख दी जाती है, यानी कि इन सभी की शिक्षा दी जाती है, ठीक है। इसमें तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर की पहचान किस रूप में की जाती है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम तो आपने बड़े दिनों से सुना ही होगा। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर एक बड़े समाज सुधारक थे, अपने व्यक्तिगत रूप से बिना किसी संघ की स्थापना के स्त्रियों को सुधार के लिए अनेक कार्य किए हैं, यानी कि इन्होंने समाज में बहुत सारा अपना योगदान दिया है और समाज सुधारक रहे हैं और महिलाओं के लिए खास करके उनके आगे बढ़ने के लिए और उनके लिए बहुत सारी योजनाओं के लिए बहुत ज़्यादा वर्क किया है, ताकि इनकी जो कंडीशन है वो किसी भी प्रकार से पुरुष की अपेक्षा कम ना रह जाए, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसकी परिवार उत्तर लिखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए सरकार ने सन उन्नीस सौ इकहत्तर में किस कमेटी का गठन किया था? महिलाओं की स्थिति जो है वो बेटर हो जाए, अच्छी हो जाए, उसके लिए गवर्नमेंट ने सन उन्नीस सौ इकहत्तर में कमेटी का गठन किया था। तो उस कमेटी का नाम है कमेटी ऑफ स्टेटस ऑफ, ठीक है, वीमेन इन इंडिया। तो ये कमेटी का नाम है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि सती प्रथा, ठीक है, सती प्रथा निरोधक अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कब से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाना शुरू हुआ, जो कि आप सभी ध्यान से सुन लीजिए। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो 8 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे से इसकी शुरुआत की गई, तभी से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, यानी कि इंटरनेशनल वुमेन डे, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि विश्व खाद्य योजना भारत के दस राज्यों में कब से चलाई जा रही है, ठीक है, तो ये उन्नीस सौ छिहत्तर से चलाई जा रही है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि लैंगिक विषमता का अर्थ बताते हुए सामाजिक क्षेत्र में विषमता की चर्चा कीजिए। लैंगिक विषमता का मतलब क्या हो गया, पुरुषों और महिलाओं में लोग अंतर बहुत बताते हैं और अंतर सुविधाओं का भी बहुत सारा होता है, और लड़की है तो महिला है तो ये काम नहीं कर सकती, यहाँ नहीं जा सकती, वहाँ नहीं जा सकती, तो ये चीज़ से संबंधित ये प्रश्न है। तो चलिए जानते हैं, ठीक है। तो इसका अर्थ है लैंगिक विषमता का कि लिंग के आधार पर महिलाओं पर किसी भी प्रकार का भेदभाव, बहिष्कार या बंधन लगाना, स्त्री पुरुष को समानता के आधार पर प्राप्त अधिकारों को कमजोर करना या निष्प्र ठीक है, निष्प्रभावी बनाना, महिलाओं को उनके मानवाधिकार के साथ साथ उनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या किसी अन्य क्षेत्र की मौलिक स्वतंत्रताओं के उपभोग या इस्तेमाल से वंचित करना, मतलब कि ये सारी सुविधाएँ ना देना कि आप आ, महिला हैं तो आप कोई चुनाव नहीं ले सकती, महिला हैं तो आप हर मतलब कि घर से बाहर नहीं निकल सकती, महिला हैं तो आप कहीं जा नहीं सकती, महिला तो आप शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकती। तो ये सब चीज़ों पे बाउंडेशन लगाया गया और यही होता है लैंगिक विषमता, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे कि भारत में सामाजिक क्षेत्र में पुरुष और महिलाओं के बीच निम्न क्षेत्रों में विभेदीकरण देखा जा सकता है। हर चीज़ में देखा गया, परिवार में भी देखा गया, शिक्षा में देखा गया, और भी बहुत सारे क्षेत्र हैं जिसमें महिलाओं और पुरुषों में बहुत सारे विभेद देखे गए हैं, अंतर देखे गए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, कई बार आने वाला क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है, ध्यान रखेंगे, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। डिटेल में पूरा उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है। अगला प्रश्न है कि महिला उत ठीक है, उत्पीड़न की प्रकृति क्या है? तो महिला उत्पीड़न की यानी कि उनको जो समस्याएँ आती हैं तो उनको जो परेशान किया जाता है उसके बारे में आपको यहाँ पर कुछ लिखना है, ठीक है। पॉइंट वाइज महिला उत्पीड़न की प्रकृति में पहले नंबर पे है दहेज से संबंधित यातनाएँ व हत्याएँ, यानी कि दहेज ना मिलने पर बहुत लोग आप आए दिन न्यूज़पेपर में देखते होंगे कि किसी परिवार ने किसी बेटी को मतलब शादी करके जाने के बाद दो तीन महीने बाद, साल भरने बाद उनको दहेज के लिए प्रताड़ित किया जाता है, दहेज के लिए उनको डिमांड की जाती है, ना देने पर उनकी हत्या कर दी जाती है। उसके बाद अगला पत्नी को पीटना, यानी कि उनकी जो डिमांड है वो बोलता है कि भाई लड़का की घर से हमने बोली तो वो नहीं बोलती तो उसको पीटता है, मारता है, भावनात्मक दुर दुर्व्यवहार करता है, यौन दुर्व्यवहार करता है, मतलब कि आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। और विधवाओं के विरुद्ध हिंसा, नारी हत्या, भ्रूण हत्या, तो ये सारी बहुत ही प्रमुख समस्याएँ हैं महिलाओं को। इन माध्यम से उनको आ, मतलब कि उत्पीड़ित किया जाता है, उनको उत्पीड़न में डाला जाता है, ठीक है, उनको समस्या के रूप में एक तरीके से बना दिया जाता है। जो महिलाएँ हैं, जो लड़कियाँ हैं जिनकी शादी हो जाती है, वो एक तरीके से बोझ है, समस्या है, ठीक है। तो ये सारी बहुत सारी समस्याएँ का सामना करना पड़ता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में, ठीक है, अगर प्रश्न आया तो। और अगला प्रश्न है कि स्वयं, ठीक है, स्वयंवृत्ति की परिभाषा दीजिए। हालांकि क्वेश्चन मेरी जानकारी के अनुसार बहुत ही कम आया, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि महिला, ठीक है, उत्पीड़न बिल 2013 क्या है? तो महिला उत्पीड़न बिल 2013 बाल विकास एवं महिला कल्याण मंत्रालय द्वारा दिसंबर 2013 में पारित किया गया है। इससे घरेलू हिंसा की शिकार महिलाएं न्याय प्राप्त कर सकेंगी तथा हिंसा उत्पन्न करने वाले व्यक्ति को आ, या फिर व्यक्ति दंडित हो सकेंगे। मतलब कि एक योजना या फिर एक सिस्टम बनाया गया महिला उत्पीड़न बिल 2013। इसके अंतर्गत आ, एक मान लीजिए एक सिस्टम बनाया गया, गवर्नमेंट का एक नियम बनाया गया, ठीक है, या फिर कानून बनाया गया। इसमें कोई अगर महिलाओं को परेशान कर रहा है या फिर उनको दहेज के लिए फोर्स कर रहा है या फिर घरेलू हिंसा संबंधित बहुत सारी जो समस्याएं हैं वो कोई भी परिवार या फिर कोई भी हस्बैंड किसी भी लड़की या फिर महिला को परेशान करता है, वो चाहे दहेज से संबंधित हो या फिर कोई अन्य डिमांड हो, ठीक है, तो आप उसके लिए कानूनी कार्यवाही कर करा सकते हैं और उस व्यक्ति को दंडित भी करा सकते हैं जो आपको समस्याएं दे रहा है, ठीक है, या फिर आपको जो भी कह रहा है या फिर आपको मजबूर कर रहा है, तो उसके लिए आप लोग कानून का सहारा ले सकते हैं। ये कानून बनाया गया महिलाओं के लिए, ठीक है। तो बेसिक परिचय इस प्रकार लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि महिलाओं के विरुद्ध शोषण एवं उत्पीड़न के क्या कारण हैं? तो चलिए जानते हैं, स्पष्ट कीजिए। पहला है पितृसत्ता या पुरुष प्रधानता, दूसरा आर्थिक निर्भरता, महिला अशिक्षा, सामाजिक कुप्रथाएं, पारिवारिक तनाव। तो महिलाओं के साथ जो शोषण होता है, ठीक है, उनको जो उत्पीड़न फील होता है या उत्पीड़न किया जाता है, उसकी कारण क्या है, किस वजह से, किस वजह से होता है, उसका कारण क्या है। पहला है तो ठीक है, पितृसत्ता या पुरुष प्रधानता, यानी कि जिस घर में पुरुष प्रधान रहेगा, यानी कि मुखिया रहेगा, ठीक है, तो अगर वो सही है तो ठीक है, अगर कहीं गलत हुआ, ठीक है, अगर कोई घर का मुखिया अगर गलत निकला तो महिलाओं को बहुत सारे ताने सुनाएगा, बहुत सारे शोषण करेगा, उससे बहुत सारी समस्याएँ उसके अंदर पैदा कर देगा। तो एक बहुत समस्या हो गई। आर्थिक निर्भरता, मान लीजिए कि जिस घर में लड़की गई वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग है, जिस शादी जहाँ, लेकिन जिस घर से हुई है लड़की वाले बच्चे वीक हैं, कमज़ोर हैं, ठीक है, तब भी महिलाओं का शोषण होगा, क्योंकि वो ताने मारेंगे कि आपके घर से हमको ये नहीं मिला, आपके घर में जाते तो हमें ये व्यवस्था नहीं मिलती, बहुत सारे चीज़ें होती हैं, ठीक है। और महिलाओं का अशिक्षा, अशिक्षित होना, अशिक्षा यानी कि महिलाएँ अशिक्षित रहती हैं तो उनको कोई भी कुछ भी बोल दे या फिर उनके साथ कोई भी गलत व्यवहार भी कर दे तो वो अशिक्षित है, वो जानती नहीं उसके बारे में, तो उनका शोषण हो जाता है। सामाजिक कुप्रथाएँ यानी कि समाज में कुछ ऐसी प्रथाएँ हैं जिनसे बहुत सारी महिलाएँ, बहुत सारी जो लेडीज़ हैं उनको बहुत समस्याएँ होती हैं, जैसे कि घूंघट प्रथा आप लोग जानते हैं, आप लोग तो देखते होंगे शादी होती है, ठीक है, शादी होती है तो अपनों आज के ज़माने में तो जयमाल सब जगह होता है, ठीक है, लड़की लड़का को जयमाला करते हैं, यानी कि माला डालते हैं जयमाला स्टेज पे, ठीक है। लेकिन जब वो घर आती है विदाई के बाद महिला, ठीक है, तो जब भाई स्टेज पे चढ़ेगी तो सब लोग जितने भी लड़की वाले पक्ष हैं, लड़का वाले, सब दोनों को देखते हैं, दूल्हा और दुल्हन को, ठीक है। लेकिन जब वही लड़की दुल्हन बन के घर आती है, अपने ससुराल आती है, तो वहाँ पर उसको घूंघट काटना पड़ता है उन्हीं व्यक्तियों के आगे जिन व्यक्तियों के आगे शादी में स्टेज पे उसने मुंह खोला हुआ था और वहाँ पर फोटो शूट चल रहा था, हर चीज़ हो रहा था। तो ये कुप्रथाएं तो हैं, आपको घूंघट में रहना पड़ा। बहुत सारी इसी तरह की सामाजिक कुप्रथाएं हैं। पारिवारिक तनाव, परिवार वाले टेंशन में डाल देते हैं, तनाव मतलब मजबूर करने लगते हैं किसी भी चीज़ से, ठीक है। और पारिवारिक में बहुत सारे तनाव आ ही जाते हैं। आपको मेंटली स्ट्रेस किया जाएगा, आपको मेंटली इस तरीके से बातें कहे जाएंगी कि आप परेशान रहेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं महिलाओं के विरुद्ध शोषण उत्पीड़न की ये प्रमुख कारण है, इनको आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि the origin of the family private property the state, इस पर एक विस्तृत टीका किसके द्वारा कब प्रकाशित की गई? तो ये अठारह सौ चौरासी में टीका लगाया गया और ये लगाया गया इंग्लिश द्वारा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की। अगला क्वेश्चन है कि वुमेन्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानते हैं इसके बारे में। तो इनका कार्य यानी कि वुमेन डेवलपमेंट कॉरपोरेशन कार्य महिलाओं को प्रशिक्षित करना, इन्हें ऋण और बाजार की सुविधाएं दिलवाना तथा उत्पीड़न की शिकायतों पर हस्तक्षेप करके महिलाओं के अधिकारों एवं हितों की रक्षा करना। मतलब कि इसके माध्यम से कोई भी मतलब कि शिक्षा शिक्षा ले सकती है और ऋण ले सकती है, यानी कि उधारी ले सकती है, ब्याज बाजार में जो सुविधाएं हैं, ठीक है, उनको उचित मूल्य पर मिल जाती हैं। अगर किसी प्रकार की समस्या तो उसके लिए ए, मतलब शिकायत के लिए सिस्टम बनाया गया है और अपने अधिकार और अपने हित के लिए वो लड़ सकते हैं, उसके लिए रक्षा करना, ये है वुमेन्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का कार्य, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि हिंदू विवाह, सॉरी, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो ध्यान से सुन लेंगे, इसकी प्रमुख विशेषता ये थी कि विधवा पुनर्विवाह कानून की दृष्टि से मान्य होगा, उनसे उत्पन्न संतान भी वैध मानी जाएंगी। पूर्व पति की संपत्ति में उसका जो अधिकार हो या जो कुछ हिस्सा मिला हो उसको पुनर्विवाह के बाद त्यागना होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं हिंदू विधवा पुनर्विवाह, यानी कि जिस भी औरत की या फिर जिस भी महिला का पति हस्बैंड ख़त्म हो जाता है और उसके बाद अगर दोबारा शादी करती है कहीं पर, तो उसके लिए कुछ कानून के अधिनियम बनाए गए हैं, सिस्टम बनाया गया है, तो इनको मानना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि घरेलू श्रम किस प्रकार का श्रम है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, घरेलू श्रम में प्रजनन, बच्चों के पालन पोषण और घर गृहस्थी में लगने वाला श्रम सामाजिक रूप से आवश्यक उत्पादन का बड़ा हिस्सा होते हुए भी वास्तविक कार्य इसलिए नहीं माना जाता क्योंकि वह बाजार व व्यवसाय से दूर होता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में, हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है। अगला है कि लैंगिक श्रम विभाजन के हसियाकार, ठीक है, हसियाकरण के विभिन्न पहलू कौन-कौन हैं, कि इम्पोर्टेंट ये आ सकता है, ठीक है। तो पहला है घरेलू श्रम के स्तर पर हसियाकरण, दूसरा है पारिवारिक वेतन के स्तर पर हसियाकरण, तीसरा है कामकाजी स्त्री का आविर्भाव और चौथा है घर बाहर के बीच तनी रस्सी पर चलने का रोमांच। तो ये क्वेश्चन हालांकि कई बार तो नहीं आया है, लेकिन बहुत कम देखने को मिला है, तो लेकिन हो सकता आ जाए, तो आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला है कि वैश्या, ठीक है, वैश्यावृत्ति के दुष्परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं? तो पहला जो है वो है शारीरिक रोग, दूसरा है नैतिक पतन, अपराधों में वृद्धि, स्वच्छंद संभोग में बढ़ावा, ठीक है, व्यक्तित्व विघटन, पारिवारिक विघटन, सामाजिक विघटन। ये तो कुछ प्रमुख दुष्परिणाम हैं वैश्यावृत्ति की, जिसको आपको ध्यान रखना है। और वैश्यावृत्ति के कुछ कारण भी जान लीजिए, ये भी आ सकता है, ठीक है। तो पहला है निर्धनता यानी गरीबी, नौकरी की प्रतिकूल दफाएं यानी कि नौकरी न मिलना, ऊंच नीच ऊंच ऊंचे जीवन स्तर की चाहत यानी कि अच्छे फैमिली में रहने की उम्मीदें, आय का सरल साधन यानी कमाई के बहुत अच्छे अच्छे और सिंपल तरीके हों, बेरोजगारी, औद्योगिकरण और नगरीकरण, ठीक है, और पारिवारिक दफाएं, सामाजिक कुरीतियाँ, पड़ोस, दोषपूर्ण संगति, अस्वस्थ मनोरंजन, जैविकीय कारण, ये कुछ प्रमुख ठीक है कारण हैं वैश्याव्रत वृत्ति के, जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला कि हिंदू विवाह के लिए शर्तें कौन-कौन सी हैं, तो हिंदू विवाह के लिए कुछ शर्तें जान लीजिए। उत्तर लिखेंगे कि दो हिंदुओं के बीच विवाह उस सूरत में अनु अनुष्ठित किया जा सकेगा जिसमें निम्न शर्तें पूरी हों। दोनों पक्षकारों में से किसी का पति या पत्नी विवाह के समय जीवित ना हो, ठीक है।
मतलब कि दोनों पक्षकारों में से किसी का पति या पत्नी विवाह के समय जीवित ना हो, मतलब कि अगर मान लीजिए आपकी शादी हुई है पहले से तो ठीक है। विधि मान्य सम्मत देने में समर्थ हो, मानसिक विकार से ग्रस्त ना हो, संतानोत्पत्ति के योग्य हो, उसे उन्मुक्ता का दौरा बार बार न पड़ता हो, वर ने वर में यानी कि जो लड़का होता है इक्कीस वर्ष की होना होना चाहिए और जो वधू है वो अट्ठारह वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी आयु विवाह के समय पूरी कर ली हो, मतलब कि अगर आप जो संविधान के हिसाब पे लड़की की जो उम्र रखी गई वो अट्ठारह साल रखी गई है और जो लड़के की रखी गई वो इक्कीस साल रखी गई है। अगर आप इस एज के हैं या क्रॉस कर रहे हैं तभी आप संविधान के हिसाब से शादी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। अगला प्रश्न है कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 किन किन लोगों पर लागू है, तो इसका उत्तर लिखेंगे, इसका विस्तार जम्मू और कश्मीर राज्य के सिवाय समस्त भारत पर है। वीर शैव लिंगायत बाह्य प्रार्थना या आर्य समाज के अनुयायियों के सहित ऐसे सभी व्यक्ति पर लागू है जो कि हिंदू धर्म के रूप में विकासों में से किसी के नाते धर्म से हिंदू हैं, मतलब कि किसी न किसी तरीके से वो हिंदू हैं। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे। भरण पोषण अधिनियम क्या है इसके बारे में जान लीजिए। हिंदू पत्नी चाहे वह अधिनियम के आरंभ के पूर्व या पश्चात ब्याही हो, यानी कि शादी की गई हो, अपने जीवन काल में अपने पति से भरण पोषण पाने के लिए हकदार है। इस धारा के उपबंधों के अधीन रहते हुए होगी। मतलब कि अगर कोई महिला है, कोई शादी हो गई, पति पत्नी मतलब कि पति और पत्नी दोनों हैं, तो अगर उसको खाने की सुविधा नहीं है या फिर खाने का कोई कुछ है नहीं या फिर उसको कुछ चाहिए जो लीगली है, जो ज़रूरी है, उसको अगर नहीं दे रहा है, ठीक है, तो उससे मांगने के लिए या फिर उसको पाने के लिए वो पूरी तरह हकदार है, ठीक है, महिला। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे आप लोग, मतलब कि हिंदू पत्नी चाहे वो अधिनियम के आरंभ के पूर्व या पश्चात शादी की गई हो, अपने जीवन काल में अपनी पति से हर चीज़ के लिए वो डिमांड कर सकती है, राशन के लिए, पहनने के लिए कपड़े, खाने के लिए सामग्री, जाने के लिए, ठीक है, कोई व्यवस्था या फिर आने जाने के लिए कुछ कन्वेंस जो लगता है, ठीक, कन्वेंस जो पैसे खर्चे होते हैं या फिर कुछ भी हो, कुल मिला के उसका भरण पोषण हर चीज़ से वो पति करे, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है, इम्पोर्टेंट नहीं इसलिए इग्नोर करेंगे। और अगला प्रश्न है कि देवदासी एक्ट कब पारित किया गया तथा इसमें क्या प्रावधान है। तो ये 1943 में मुंबई सरकार द्वारा देवदासी एक्ट पारित किया गया था, जिसके अन, जिसके अनुसार देवदासी बनाने के लिए की गई विधि या संस्कार चाहे उसमें व्यक्ति की सहमति हो या ना हो, गैरकानूनी मानी जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे देवदासी एक्ट के बारे में। अगला है कि स्त्रियों एवं कन्याओं का अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम 1956 में सजा देने के क्या प्रावधान है। तो कुछ प्रावधान है जहाँ पर आपको देख लेना। पहला है कि वेश्यालय चलाने वाले को एक से पंद्रह वर्ष तक का कारावास तथा दो हज़ार रुपये का जुर्माना। और तीसरा दूसरा है वेश्यालयों में रहने वाले कोई भी व्यक्ति जो अट्ठारह वर्ष से अधिक हो तथा वेश्या के आय पर आफारित, आश्रित हो, उसको दो वर्ष का कारावास या एक हज़ार रुपये के दंड का प्रावधान है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि कोठारी शिक्षा आयोग ने भारतीय शिक्षा में गतिशीलता का, ठीक है, सार्थकता लाने के लिए शिक्षा में किन उपायों का उल्लेख किया है। तो पहला जो है वो है शिक्षा को उत्पादन के साथ जोड़ना। दूसरा है शैक्षिक कार्यक्रमों के द्वारा सामाजिक तथा राष्ट्रीय एकता पर बल देना। तीसरा है शिक्षा के द्वारा प्रजातंत्र को विकसित करना। चौथा है सामाजिक, नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों का विकास करना। तो ये कुछ प्रमुख कोठारी शिक्षा आयोग के जो गतिशील एवं ठीक है, सार्थकता लाने के कुछ उपाय हैं जिनको ध्यान रखना है। शिक्षा के कुछ उद्देश्य हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। तो पहला है शिक्षा व्यवसाय कुशलता और प्रशिक्षण देने में सहायक है। दूसरी, शिक्षा गुणों की योग्यता की अभिवृद्धि करती है। शिक्षा संस्कृति के संरक्षण एवं हस्तांतरण में सहायक है। शिक्षा जो है व्यक्ति को ज्ञान को, व्यक्ति के ज्ञान को बढ़ाती है। तो ये कुछ शिक्षा के उद्देश्य जिनको ध्यान रखना है। शिक्षा पे क्या अभिप्राय है, तो इसका उत्तर लिखेंगे शिक्षा से व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है, यानी सभी तरीके का विकास होता है शिक्षा पे। शिक्षा समाजीकरण का एक सशक्त साधन है। शिक्षा हमारा मार्गदर्शन करती है। शिक्षा मात्र नौकरी प्राप्त करने का साधन नहीं, बल्कि हमारे पूरे करियर, हमारे पूरे जीवन में हर जगह काम आने वाला एक तरीके से, ठीक है, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि सहारा है। ठीक है, जैसे कि एक अंधे का सहारा लाठी होती है, बूढ़े का सहारा लाठी होता, उसी तरह हर एक पॉइंट पे आप चाहे जहाँ पर जाएंगे, कुछ भी करेंगे, जहाँ पर रहेंगे, शिक्षा मैंडेटरी है। शिक्षा बहुत ही आपको आगे ले जा सकती है। ये सिर्फ नौकरी में नहीं, आपके स्किल, आपका कहीं आना जाना, बैठना उठना, किसी से बात करना, कुछ करना, उसमें भी बहुत बड़ा योगदान होता है। इसी तरह के प्रश्न आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। और भी बहुत सारे प्रश्न हैं, वीडियो लंबी ना हो इसलिए वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करेंगे। तो इस पीडीएफ में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो कि मैंने आपको बताए हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको नीचे यहाँ पर मिल ही जा रहे हैं, इनका उत्तर आपको तैयार कर लेना है। पूरी पूरी पीडीएफ आपको हम Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, ठीक है। और Telegram व्हाट्सएप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उससे ज्वाइन होकर आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B S C six semester sociology का सेकेंड पेपर का महासंग्राम पीडीएफ दे दीजिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे। और लगभग लगभग प्रश्न यहीं से आएंगे, क्योंकि इसी वीडियो का नाम मैंने महासंग्राम इसीलिए रखते हैं क्योंकि उसमें से ही सारे प्रश्न आते हैं। बाकी आपका अपना ही चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।